शहीद स्मारक के बाद आप सीधे यहाँ आए, स्कूल में आए, शहीद मंगल पांडे इंटर कॉलेज में। जिस तरह से बच्चों ने आप पे फूल बरसाया, उस समय सर कैसा महसूस कर रहे थे?
देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि देश में, पूरे भारतवर्ष में एक ऐसी जगह है कि जहाँ ये स्कूल, ये कॉलेज, ये जो बच्चे हैं, इनके सामने एक ऐसी मूर्ति लगी हुई है जिसका सबसे बड़ा क्लेम बलिया को है। शहीद मंगल पांडे, इस पे कोई विवाद नहीं है कि वो अट्ठारह सौ सत्तावन के गदर के विद्रोह के म्यूटनी के पहले नायक थे। अब अगर यहाँ के बच्चों को सिर्फ इरफान हबीब की और रोमिला थापर की किताबों से इतिहास बताया जाएगा तो मैं समझता हूँ कि ये इन बच्चों के साथ, इस जगह के साथ अन्याय होगा। इसलिए यहाँ के बच्चों को दुनिया के बच्चों से मैं इसलिए अलग मानता हूँ। जो मैंने सुख सुविधाएँ देखी हैं वो कोई बहुत बेहतर नहीं है। सरकारों को इस जगह को सिर्फ इसलिए नहीं कि ये मंगल पांडे के नाम के आगे पांडे लगा है, बल्कि ये एक ऐसा राष्ट्रनायक है जो हज़ारों साल तक प्रेरणा देगा। यहाँ के बच्चों को जो भी आप कोर्स पढ़ाते हैं पढ़ाएं, लेकिन सच ज़रूर उनसे बोलें कि इन आक्रांताओं की वजह से ये देश गुलाम हुआ। फिर एक आक्रांता तलवार लेके आए थे, दूसरे आक्रांता एक किताब लेके आए थे कॉन्वेंट के माध्यम से, जिसके कारण ये देश गुलाम रहा। लेकिन इन सत्तर सालों में भी हमने देखा है कि एक लंबी सरकारें आईं और सरकारों ने सिर्फ अपनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी की और चले गए। वर्तमान आपकी उत्तर प्रदेश की सरकार और देश की सरकार से ये अपेक्षा है कि ऐसी जगहों को इसलिए बड़ा बनाएं, इसलिए डेवलप करें ताकि लोगों में मंगल पांडे बनने की प्रेरणा हो।
सर, विद्यालय परिवार के लिए क्या कहना है?
मैं समझता हूँ कि वो अपने जो सीमित साधन हैं उसमें वो पूरी कोशिश कर रहे हैं और आज के आधुनिक युग में 2022 के भारत में बहुत सीमित साधनों से काम चलेगा नहीं। जो आज के जितने भी इक्विपमेंट हैं बगैर उसके लड़ाई नहीं लड़ी जाएगी, क्योंकि ये संचार क्रांति का दौर है, इसमें कोई बात छुपी नहीं होगी। तो मैं समझता हूँ कि इन हालातों में यहाँ के अध्यापक, शिक्षक, मैनेजमेंट जो भी इसको चला पा रहे हैं, ये काबिल इसलिए तारीफ़ है कि इनके पास साधन बहुत कम है। लिहाजा सरकार से भी मैं यहाँ से भी अपील की, कल भी करी, और जो मेरे अपने ताकत है जितनी उसमें कहूँगा कि कम से कम ये एक ऐसी जगह हो कि लोग इसको सिर्फ देखने ना आएँ, यहाँ से प्रेरणा भी लें कि इन साधनों में भी ये चला रहे हैं और अगर इसको साधन अच्छे मिलेंगे तो यहाँ से बहुत अच्छे मंगल पांडे पैदा होंगे।
तो पूरे भारतवर्ष में सर आपने कार्यक्रम किया, लेकिन बलिया का कार्यक्रम कैसा रहा? जो कल आपने राष्ट्रीय एकता मंच के द्वारा जो आयोजित कार्यक्रम में आप गंगा बहुउद्देशीय सभागार में थे, तो सर हिंदुस्तान के हर कोने पे गए, लेकिन बलिया कैसा रहा? बागियों की धरती पे क्या रहा?
देखिए, पूरे देश में बड़ा उत्साह है, ख़ासतौर से गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में।
लेकिन मैंने ये देखा कि जो हमारे हिंदी प्रदेश हैं ख़ासतौर से, वहाँ हर प्रोग्राम के पीछे ज़्यादातर लोगों की राजनीति की खींचातान रहती है। बलिया में 2020 से कोशिश कर रहे थे यहाँ लोग, तो कुछ कोविड का मामला था, कुछ सुरक्षा के कारण थे। तब हमने जो लोग, हम जिन लोगों ने हमको बुलाया, उनसे हमने ये कहा कि हम नहीं जानते पुराने वाले कौन लोग थे, लेकिन सबको शामिल कीजिएगा। और क्योंकि बलिया बड़ी एक्टिव जगह है और बलिया के बारे में मुझे पता चला कि 1942 में ये कोई 20-22 दिन के लिए आज़ाद हो गया था, तो मुझे बताया गया कि बलिया अपने आप में एक राष्ट्र है। तो मैंने कहा कि ये ताज्जुब की बात है कि बलिया राष्ट्र है और इस राष्ट्र का एक आदमी भारत का प्रधानमंत्री भी बना। तो चंद्रशेखर जिनको हमने देखा, उनको देख के लगता था कि जो उनका तेवर था उससे लगता था कि बाकी बलिया में लोग जो है बागी पैदा होते हैं। तो आप ये कहें कि बहुत अलग था, लेकिन हाँ लोगों में बड़ा जोश है। सड़कों पे, रास्तों पे रिक्शा चलाने वाला, कार चलाने वाला अगर सड़क में पहचान रहा है तो इसका मतलब है कि लोग यहाँ ज़्यादा जागृत हैं, लोग ज़्यादा समझदार हैं, लोगों में राष्ट्र को लेकर के ज़बरदस्त एक भूख है जो समझना चाहते हैं, और यही बलिया की अलग पहचान है।
आपने पुष्पेंद्र जी को सुना बलिया के बारे में, उन्होंने बताया कि हिंदुस्तान के हर स्तर पे हमने प्रोग्राम दिया, लेकिन बलिया का कुछ अलग था। लोग यहाँ के लोग जागरूक हैं, सम्मान देते हैं और इसलिए कार्यक्रम पूरी तरह से सफल रहा। हम इस समय शहीद मंगल पांडे इंटर कॉलेज के प्रांगण में हैं, जहां आपने पुष्पेंद्र जी को सुना, देखा, विभिन्न कार्यक्रमों में किस तरीके से उन्होंने प्रतिभाग किया, किस तरीके से कॉलेज के बच्चों ने, छात्राओं ने पुष्पेंद्र जी पे फूलों की वर्षा की और वहीं पुष्पेंद्र जी शहीद मंगल पांडे के चित्र पर माल्यार्पण कर स्कूल के बच्चों के साथ, परिवार के साथ काफ़ी समय बिताया। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक के लिए इतना ही। जुड़े रहें Ballia Aajkal से। मेरे साथ कैमरामैन राजकुमार, मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।